नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Aamir Khan और Kareena Kapoor खान नीतित फिल्म laal singh chaddha की दुर्गति हो गई है। हालात को देखते हुए रिलीज के दूसरे दिन यानी शुक्रवार को ही देश के सिनेमाघरों में हजारों शो रद्द कर दिए गए। अब Kareena Kapoor की भी हेकड़ी इस मामले में निकल गई है। फिल्म की अभिनेत्री Kareena Kapoor खान ने अब लोगों से इस फिल्म को Boycott नहीं करने की विनती की है। उन्होंने लोगों से अपील है कि ये वो वही फिल्म को पर्दों पर देखें, क्योंकि इसके लिए Aamir Khan और उन्होंने तीन साल का लंबा इंतजार किया है। बता दें कि Box Office पर यह फिल्म धराशाही हो गई है। फिल्म विश्लेषण तरण आदर्श ने आंकड़ों के अनुसार पहले दिन इसकी कमाई सिर्फ 12 करोड़ रुपए ही रही, जो इस साल रिलीज हुई अन्य फिल्मों से पहले दिन की कमाई से काफी ज्यादा पीछे है। वहीं थिएटर में लोगों की अनुपस्थिति को देखते हुए देश भर में कई सिनेमाघरों ने सिनेमाघरों के मालिकों ने शुक्रवार इसके लिए 1300 शो रद्द कर दिए। वहीं फिल्म रिलीज के दूसरे दिन यानी शुक्रवार को दोपहर से पहले वाले कई शो में दर्शक नहीं जुटे। वहीं पहले दिन कुछ ऐसे भी शो रहे जिनमें सिर्फ 10 से 12 दर्शक ही फिल्म देखने पहुंचे। फिल्म विश्लेषकों का कहना है कि Aamir Khan के इस फिल्म को लेकर जो हालात है उससे उम्मीद उन्हें नहीं है। इससे पीछे सोशल मीडिया लोगों द्वारा Aamir Khan की फिल्म का Boycott एक प्रमुख वजह बताई जा रही है। अब जबकि फिल्म के लिए हालात जो है बदतर हो गए हैं, कभी टशन में दर्शकों को झिड़कने वाली Kareena Kapoor लोगों से बहिष्कार नहीं करने का आग्रह कर रही है। उन्होंने कहा, कृपया इस फिल्म का बहिष्कार ना करें क्योंकि यह वास्तव में अच्छे सिनेमा का बहिष्कार करने जैसा है और लोगों से ने इस पर बहुत मेहनत की है। ढाई साल से इस फिल्म पर 250 लोगों ने काम किया है। उन्होंने laal singh chaddha को एक खूबसूरत फिल्म बताया। उन्होंने आगे कहा, मैं चाहती हूं कि लोग मुझे और आमिर को पर्दे पर देखें। तीन साल हो गए हैं, हमने बहुत लंबा इंतजार किया है। लोगों को इस फिल्म का बहिष्कार नहीं करना चाहिए। हालांकि उन्होंने फिल्म के बहिष्कार को लेकर ये भी कहा कि मुझे लगता है कि यह केवल लोगों का एक वर्ग है जो ट्रोलिंग कर रहा है। ये सिर्फ उन लोगों का एक वर्ग है जो शायद आपके सोशल मीडिया पर है, जो शायद एक परसेंट के बराबर है, लेकिन सच में मुझे लगता है कि फिल्म को जो प्यार मिल रहा है वो बहुत अलग है। फिल्म के प्रमोशन के दौरान Kareena Kapoor खान ने कहा था कि अगर फिल्म अच्छी होगी तो इसे अच्छी प्रतिक्रिया मिलेगी और ये सभी उम्मीदों को पार कर जाएगी। उन्होंने कहा था कि Boycott जैसी चीज़ों का अच्छी फिल्म पर असर नहीं होता है और वह इसे गंभीरता से नहीं लेती। एक अन्य इंटरव्यू में करीना ने कहा था कि विवादों पर सफाई देना वो ज़रूरी नहीं समझती। इससे पहले उन्होंने दर्शकों को दोयम दर्जे का समझते हुए कहा था कि जिसे नहीं देखना है मत देखो, कोई ज़बरदस्ती है क्या। दरअसल इंडस्ट्री में नेपोटिज्म, भाई भतीजावाद के सवाल पर उन्होंने कहा था कि ऑडियंस ने ही नेपोटिज्म से जुड़े एक्टर्स को स्टार बनाया है। आप नहीं जा रहे हो फिल्म देखने तो मत जाओ, किसी ने आपको जोर जबरदस्ती नहीं की है। दूसरी तरफ Aamir Khan लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो laal singh chaddha का Boycott ना करे और इसे थिएटर में जाकर देखे। Aamir Khan ने कहा कि कुछ लोगों को लगता है कि उन्हें देश से प्यार नहीं है, लेकिन वो गलत है। बता दें कि Aamir Khan ने केंद्र में सरकार बदलते ही साल 2015 में कहा था कि भारत में असहिष्णुता बढ़ गई है। उनकी पूर्व पत्नी किरण राव को देश में डर लगता है। आमिर ने इस बयान पर काफी विवाद हुआ था। हालांकि आमिर इस बयान को लेकर अब बहाने बना रहे हैं क्योंकि उन्होंने देखा कि उनकी फिल्म बुरी तरह पिटती नजर आ रही है। इस फिल्म में भी कई सारे ऐसे सीन और ऐसे डायलॉग है जिससे लोगों को आपत्ति है और लोग इस फिल्म को लेकर भी आपत्ति जता रहे हैं। लोगों को यह फिल्म पसंद नहीं आई और फिल्म क्रिटिक ने उन्हें महज 5 में से 2 स्टार दिए, जिसमें एक्टिंग में तो महज 1.5 स्टार ही इन्हें हासिल हो पाया है। ऐसे में साफ तौर पर फिल्म बुरी तरह पिट रही है और इसे देखते हुए अब आपको बता दें Kareena Kapoor के जो टोन है वो भी, उसमें भी काफ़ी बदलाव आ गया है। Kareena Kapoor जो पहले कहती थी आपको किसी ने बोला है जोर ज़बरदस्ती की, आपको नहीं देखना है, आप फिल्म मत देखिए, आप मत जाइए, अचानक से उनके टोन में जो है बदलाव आ गया है। वो कह रही हैं कि 250 लोगों ने कड़ी मेहनत की है 2.5 सालों तक और आप लोग, मैं चाहती हूँ कि आप मुझे और Aamir Khan को स्क्रीन पर देखें, इसीलिए आप लोग प्लीज़ जाइए और जो है मेरी फिल्म को देखिए, इसे प्लीज़ Boycott मत करिए, इसे फिल्म को जाकर देखिए। तो ये जो दो अलग अलग वीडियो है, एक वीडियो ये जिसमें पहले Kareena Kapoor खान जो है काफ़ी केयरलेस तरीके से ये कहती थी कि मत जाइए, मत देखिए, नेपोटिज्म अगर आपको लगता है तो आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ जैसे आज जो जिस तरीके से वो उनके टोन बदल गए हैं और कह रही हैं कि Boycott मत करिए और जाके फिल्म देखिए, इन दोनों वीडियो क्लिप को साझा करते हुए ख़ुद को फिल्म क्रिटिक कहने वाले krk यानी कमाल आर खान ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने इस दोनों वीडियो को लगाया है और उसके बाद उन्होंने और इसके बाद उन्होंने कैप्शन में लिखा है कि पब्लिक एक्टर्स को कैसे भीख मांगने पर मजबूर कर सकती है, यानी उन्होंने साफ कहा है कि जो जनता है वो इस तरीके के एक्टर्स को किस तरीके से भीख मांगने पर मजबूर कर सकती है, ये उसका एक नमूना है। पब्लिक जो है वो राजा है, पब्लिक is king. और उन्होंने कहा कि डियर करीना खान, laal singh chaddha जो है वो आपकी लास्ट फिल्म है और आपसे कोई भी फिल्म मेकर आपको आपके उनके फिल्म में नहीं लेगा, तब भी जब आप उन्हें पैसे पे करिएगा तो बाय बाय। तो आप देख सकते हैं krk ने, ने जो है इस तरीके से Kareena Kapoor की दोनों जो है वीडियो साझा की है। उन्होंने लिखा है कि बिफोर Boycott उनका जो बयान था वो ऐसा था, आफ्टर Boycott जो है उनके बोल बदल गए हैं। आफ्टर Boycott जो है वो बोल रही हैं कि प्लीज़ वॉच our movie, इसे Boycott मत करिए, हमारी फिल्म को देखिए। बिफोर Boycott वो बोल रही थी कि हमारी फिल्मों को मत देखिए, आपको किसी ने फोर्स तो नहीं किया। तो ये जो है बदलाव इनके टोन में आया है और इसी को ही साझा krk ने, कमाल आर खान ने अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल पर किया है और इसे लेकर वो बोल रहे हैं। तो साफ तौर पर Kareena Kapoor के जो है इस बदले Boycott होते ही बदल गए हैं सुर और अब वो लोगों से अपील कर रही है कि उनकी फिल्म को Boycott ना किया जाए, बल्कि लोग जाकर उनकी फिल्म को देखें। तो अब इसे आपको बता दें कि जहां पर एक तरफ वो केयरलेस एटीट्यूड दे रही थी कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इससे कुछ नहीं होता है, Boycott से कुछ नहीं होता है, लेकिन अब जो है अब उनका ये टोन जो है बदल चुका है। अब वो कह रही हैं कि नहीं, अब आप जाइए और मेरी फिल्म को देखिए। कि लगातार जो है Boycott करने के पीछे Kareena Kapoor के पुराने बयान, Aamir Khan के पुराने बयानों को जिम्मेदार बताया जा रहा था और इसी वजह से फिल्म को Boycott किया जा रहा था। फिल्म बुरी तरह पिटती नजर आई। कमाल आर खान का ये या फिर आप कहिए कि जो अलग अदर फिल्म क्रिटिक्स है वो किसी को भी फिल्म पसंद नहीं आई। उन्होंने कहा कि स्टोरी काफ़ी कमज़ोर है और उससे भी ज़्यादा कमज़ोर है इसमें की गई एक्टिंग, जो लोगों की उम्मीद थी उस उम्मीद पर यह खड़े नहीं उतर पाए हैं। एक्टिंग भी काफ़ी कमज़ोर है, फिल्म की स्क्रिप्टिंग भी काफ़ी कमज़ोर है, कुछ सीन है जो विवादों में घिरते हुए नजर आ रहे हैं। ओवरऑल फिल्म को भी पाँच में से सिर्फ दो स्टार दिए गए फिल्म क्रिटिक्स के द्वारा। और के आर के आर के यानी कमाल आर खान ने तो फिल्म को डिजास्टर बता दिया और इसके लिए उन्होंने शाहरुख खान को भी जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि शाहरुख खान का एक सीन की वजह से फिल्म जो है डिजास्टर हो गई है। और उन्होंने आगे भी करण जौहर जैसे जो बड़े डायरेक्टर्स हैं उन्हें भी चेतावनी दे दी कि अगर उन्होंने शाहरुख खान को अपनी आने वाली अपकमिंग फिल्म ब्रह्मास्त्र भी नहीं हटाया तो उनके लिए मुश्किलें होने वाली है और रिजल्ट तो उन्हें पता ही है। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं krk यानी कमाल आर खान जो है लगातार फिल्म की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं और एक के बाद एक ट्वीट भी कर रहे हैं। वही दूसरी तरफ Kareena Kapoor के सुर जो है वो बदल गए हैं। वो लगातार जो है अब लोगों से अपील ये कर रही हैं कि लोग जाके फिल्म देखें। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि Kareena Kapoor की इस अपील के बाद क्या लोग जाते हैं फिल्म देखने, क्या उनकी इस अपील से कुछ फर्क पड़ता है, कुछ बदलता है, लोग जाकर फिल्म देखते हैं या नहीं है, तो आने वाले वक्त के साथ ही स्पष्ट हो जाएगा। फिलहाल के लिए हमने आपको ये जो पूरा मामला है बड़े विस्तार से बताया कि ये पूरा मुद्दा क्या था और अब इस पूरे मामले पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर साझा करें।